हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे हैं एंड मैं आरोही आप सभी का दिल से welcome करती हूँ। और आज मैं आप सभी को हैप्पी मदर्स डे की ब्लेसिंग्स देती हूँ एंड हैप्पी मदर्स डे सभी My Soul Family को। और प्लीज़ मुझे बताइएगा कैसे हैं आप सभी। और जैसे कि आप सभी पिछले दो दिन से बहुत हैवी एनर्जी को फील कर रहे हैं, बहुत टायर्ड फील कर रहे हैं, बहुत अजीब सा लग रहा है, जैसे कि ऐसा लग रहा है कि जैसे आपका माइंड किसी ने बाँध दिया है, कहीं पे किसी जगह आप फोकस क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं, बहुत आ, मतलब फोकस करने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है। और जो रूटीन लाइफ में आपने स्ट्रक्चर रेडी किया था या फिर आपने कोई गोल सेट किया था कि मैं अब आज से ये सब करूँगा, आई I mean mean, आपने जो रूटीन रेडी किया था वो सभी अब आप फॉलो नहीं कर पा रहे हैं और उसे फॉलो करने में आपको बहुत झुंझलाहट आ रही है, बहुत इरिटेशन हो रहा है। पता नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ऐसा फील हो रहा है। तो आप ये नहीं सोचिएगा कि ये नेगेटिविटी है। हाँ, ऑफ कोर्स नेगेटिविटी है, बट ये हमारे भीतर की नेगेटिविटी है। बाहर का एनवायरनमेंट ठीक है, लेकिन हमारे भीतर में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अभी भी डेवलपमेंट पे हैं, यानी कि अभी भी हम उनको एनर्जी दे रहे हैं और उसी वजह से वो चीज़ें सरफेस पे आ रही हैं। जैसे कि अभी जो ये फाइव फाइव का पोर्टल रिलीज़ हुआ है और इसमें बहुत लोगों का यानी कि अचीवमेंट हुआ है, किसी मतलब बहुत कुछ अचीव किया है और बहुत लोगों के साथ में कुछ अनबैलेंसिंग रहा है, यानी कि मिक्सिंग एनर्जी रही है ये फाइव पोर्टल की। तो कुछ के साथ यानी कि जैसे कि मेरे स्टूडेंट्स हैं, मेरी क्लास के हैं, जिनमें जिनका बहुत लोगों का यूनियन हुआ है। यूनियन से मतलब है कि जो जो लोग मतलब छः साल से या वन ईयर से या बहुत टाइम से एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं थे और आफ्टर उनकी मैरिज भी हो चुकी थी, तो इस वजह से क्या है कि उन दोनों के बीच में बहुत दूरियां थी। या फिर और एक है, नाम शेयर नहीं करूँगी, लेकिन एक है कि उनके हस्बैंड थे, उनके पार्टनर जो Dm एनर्जी में है, लेकिन वो उनको छोड़कर थर्ड पार्टी में चले गए थे। उन्होंने मैरिज भी किया उनके साथ, लेकिन वो चले गए। तो यानी कि यह जो चीज़ें हुई थी तो वो अब सारी चीज़ें उनकी ठीक हो गई हैं, कंप्लीट अपनी सरफेस पे आ गए हैं, अपनी इक्वालिटी पे आ गए हैं। तो यानी कि जैसे मैंने बताया कि कुछ के साथ अच्छा हुआ है तो कुछ के साथ में बहुत डिफ़िकल्ट एनर्जी है, यानी कि जिनके साथ डिफ़िकल्ट एनर्जी फील हो रही है, आपको थोड़ा सा इस चीज़ पे ध्यान देने की ज़रूरत है कि हमरे हमारे भीतर चल क्या रहा है, ठीक है, हम किस डायरेक्शन की तरफ जा रहे हैं, किस डायरेक्शन को हमें अचीव करना है, राइट। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हम सभी के भीतर लाइट एंड डार्क दोनों एनर्जी होती हैं और बाहर भी डार्क एंड लाइट दोनों एनर्जी होती है और ये दोनों का होना स्वाभाविक है क्योंकि ये दोनों अगर एक साथ होंगी तभी आ, सारी चीज़ें बैलेंसिंग में रहेंगी। तो होता क्या है कि जैसे कि आप क्या चल रहा है, जो आपका चैनलिंग मैसेज है वो ये है कि आपके जो 7 चक्रास हैं वो अनबैलेंसिंग वाले मोड पे हैं, यानी कि बैलेंस क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं और आप भी उनको बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि आप कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो हो नहीं पा रहा। तो यानी कि अब तक क्या है कि आप मेडिटेशन से उन्हें बैलेंस करने की कोशिश कर रहे थे, Inne rwork से कोशिश कर रहे थे, बट वो उससे अभी भी रिलीफ नहीं हो रहा है। तो अब आपके लिए क्या है कि आपको कुछ थेरेपी यूज़ करनी है, यानी कि आपको क्या है कि आपको बॉडी लेवल पे आपको वो पेन हो रहा है, यानी कि सैक्रल में पेन हो रहा है, सोलर में प्लेक्सिस में पेन हो रहा है, रूट चक्रा पे हो रहा है, थ्रोट पे हो रहा है, हार्ट पे भी हो रहा है, राइट, और थर्ड आई पर भी आपको बहुत हैवी एनर्जी फील हो रही है। यानी कि अभी तक आप क्या है कि एनर्जी की वाइज पर आप बेस पर आप बैलेंस करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब आपको क्या करना है, अब आपको कंज्यूम करना है। जैसे कि आप सभी को पता है सोलर प्लेक्सस चक्र जिनका अनबैलेंस है उनको येलो कलर का लिक्विड फॉर्म में कोई ना कोई वाटर या जूस कुछ ना कुछ कंज्यूम करने की ज़रूरत है। यानी कि लिक्विड फॉर्म में आपको इन कलर से रिलेटेड, जैसे जैसे हमारा रूट कलर रूट है तो रूट का रेड है, सैक्रल है तो ऑरेंज है, और सोलर प्लेक्सस है तो येलो है, ग्रीन है यानी कि हार्ट चक्रा तो ग्रीन आपको कुछ वेजिटेबल्स या कुछ लिक्विड फॉर्म में यूज़ करना है। ब्लू में आपको कुछ यूज़ करना है। अब ब्लू में आपके पास कुछ नहीं है तो आप ब्लू कलर का हैंकी ले सकते हैं, ब्लू कलर का कोई कपड़ा ले सकते हैं जिसे अपने थर्ड आई पर रख के थोड़ी देर उससे अपने आप को हील कर सकते हैं। यानी कि ये कलर थेरेपी और फूड थेरेपी है जिससे आप अपने भीतर की जो अनबैलेंसिंग एनर्जी चल रही है, आपके भीतर जो इनर अनबैलेंस है उसे आप बैलेंस कर सकते हैं। क्योंकि बॉडी जो है आपको ये सिग्नल दे रही है, बॉडी आपको ये साइन दे रही है कि आपको कंज्यूम करने की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा आपको वाटर कंज्यूम करने की ज़रूरत है, सबसे ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में आपको मिनरल्स यूज़ करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपकी जो चक्राज हैं वो अनबैलेंसिंग मोड पे हैं। और जैसे कि आपको पेन हो रहा है, सैक्रल में हो रहा है, कहीं ना कहीं मतलब किसी ना किसी चक्रास पे आपको पेन हो रहा है, तो वो आपको ये साइन है, आपकी बॉडी आपको साइन दे रही है कि अब आपको कंज्यूम करने की ज़रूरत है। अभी क्या कर रहे थे हम, अभी हम एनर्जीज वाइज पे अपने आप को हील कर रहे थे या उन्हें चक्रास को हील कर रहे थे, लेकिन अभी क्या है कि अब ये राइट now आपको कंज्यूम करने की ज़रूरत है, आपको चीज़ों को कंज्यूम करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आपको वाटर यूज़ कर सकते हैं सबसे ज़्यादा। दूसरा, आप जैसे मैंने बताया लिक्विड फॉर्म में आप कोई जूस वगैरह कलरफुल वाले ले सकते हैं जिससे कि आपके चक्रास जो हैं बैलेंसिंग मोड पे आएँ। दूसरा, आपको सबसे ज़्यादा जो आपको ये हील कर सकता है वो है रेस्ट करने के लिए, क्योंकि आप जितना रेस्ट करोगे तब तक, तक इतना ही ये आपके चक्रास जो हैं बैलेंसिंग मोड पर आएंगे, ठीक है। थोड़ा सा जैसे कि अभी जो आपकी करंट एनर्जी बनी हुई है बहुत डिस्ट्रक्शन वाली एनर्जी है, कुछ आपको समझ में नहीं आ रहा है, हालांकि सब कुछ ठीक है लेकिन फिर भी आपके आ, मन जो है कहीं टिक नहीं पा रहा, फोकस आप कहीं क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं। तो अभी आपके लिए ये मैसेज है कि आपको अगर फोकस क्रिएट नहीं हो रहा है तो थोड़ा सा अपने आप को फ्री करने की कोशिश करें, थोड़ा सा अपने आप को फ्री करने की ज़रूरत है, यानी कि उन चीज़ों से जो आप कहीं ना कहीं मन में बिठा के बैठे हैं उन चीज़ों को रिलीज़ करने की ज़रूरत है, उनसे अपने आप को दूर करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप क्या है कि आप बहुत ज़्यादा कैरी किए हुए हैं। जैसे कि मैंने बताया था कि फेमिनिन एंड मैस्कुलिन के दोनों के अंदर एक right I mean light and dark light होती है। तो क्या है कि आप डार्क लाइट को ज़्यादा फोकस आपने पिछले टाइम में किया है और वही चीज़ है जो अब क्या है कि सरफेस पे आ रही है। जैसे मैं बहुत पहले बता चुकी हूँ कि ये जो टाइम है यानी कि फाइव पोर्टल का जो टाइम है ये हीलिंग का टाइम है, ये लर्निंग का टाइम है, बहुत मेजर लर्निंग करनी है, बहुत डीप लर्निंग आपको होनी है और डीप चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज भी होगा। ऐसा नहीं है कि आपको नॉलेज नहीं होगा, एक्सपीरियंस बहुत हो रहे हैं, लेकिन वो एक्सपीरियंस कुछ इस तरह से हैं ना तो वो रियल समझ में आ रहे हैं और ना ही वो फेक समझ में आ रहे हैं, यानी कि उनमें भी कंफ्यूजिंग बना हुआ है, कोई क्लियरिटी आपको समझ में नहीं आ रही है और इस वजह से भी आप ज़्यादा थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं। तो आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको समझ में आता है तो ठीक है, अगर नहीं आ रहा है तो उसे जाने दें, क्योंकि वो चीज़ें अपने टाइम लेंगी, यानी कि हर चीज़ अपना टाइम लेती है, तो वो चीज़ आपको समझाने में या आप तक पहुंचने में थोड़ा टाइम लेंगी। तो आपको उनके बारे में जानने के लिए या उनके पीछे भागने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें अपना कंप्लीट टाइम लेने दें और आप भी अपना कंप्लीट टाइम लें, रेस्ट टाइम लें अपना। और थोड़ा सा जो चीज़ें आपको बहुत हैवी फील करा रही है करा रही हैं या फिर आपको लग रहा है कि जैसे कुछ भी आपके लिए नहीं हो रहा, कुछ चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं चल रही हैं, तो भी आपको फ़िक्र नहीं करना है, क्योंकि ये एनर्जी इस तरह सी है कि यानी कि आपको थोड़ा सा इरिटेट करेगी। इल्यूज़न तो नहीं कहूँगी, लेकिन इरिटेस इरिटेशन बहुत होगा आपको चीज़ों को लेके या अपने भीतर के कुछ चीज़ों को लेके आपको गिल्ट भी हो सकता है, या फिर आपको ऐसा लगता लग सकता है कि आ, मैं लाइफ में कुछ नहीं कर सकता या नहीं कर सकती, मैं कुछ अचीव नहीं कर पा रही हूँ या कर पा रहा हूँ। तो ये थोड़े थोड़े से ऐसे थॉट हैं जो आपको डिस्टर्ब करने में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। अब मैं बात करूँ फेमिनिन एंड मैस्कुलिन के बारे में, यानी कि जो दोनों के बीच में जो एनर्जी चल रही है वो दोनों की एनर्जी इस तरह से है, यानी मैस्कुलिन जो है थोड़ा बैलेंस करने की कोशिश करें, लेकिन वो बैलेंस नहीं है, क्योंकि वो भी इसी डिस्ट्रक्शन वाली एनर्जी में है और इसी डिस्ट्रक्शन के चलते हुए वो फेमिनिन की तरफ आ रहे हैं, क्योंकि वो एनर्जी जैसे कि आपने वो एनर्जी देना बंद कर दिया है या वो उनसे कांटेक्ट करना बंद कर दिया है, तो बार-बार वो आपकी तरफ बढ़ रहे हैं। थोड़ा सा आपको इसी तरह से बैलेंस में रहना है, अपनी एनर्जी को अपने ऊपर क्रिएट करना है, स्टे फोकस करना है और जो चीज़ें आपको इल्यूज़न क्रिएट कर रही हैं या जो चीज़ें आपको लग रहा है कि ये सारी चीज़ें आपको एक रॉन्ग वे में लेके जा रही हैं, तो उन चीज़ों को अच्छे से समझना है, लर्निंग करनी है और उनको let go करना है, जाने देना है और पीस क्रिएट करना है। जितना आप पीस क्रिएट करोगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि आप क्या है कि अगर आप उनके साथ में आर्ग्यूमेंट करोगे या उनसे लड़ने की कोशिश करोगे तो वो चीज़ें ज़्यादा आपके ऊपर हावी होने लगेंगी। तो आपको उनसे क्या है कि पीस क्रिएट करना है, ठीक है जो भी है I am okay, right. तो ऐसे आपको उनको बैलेंस करना है। दूसरा जो मैस्कुलिन फेमिनिन है, जैसे कि मैंने बताया है कि दोनों ही करीब आ रहे हैं और इस टाइम जो मैस्कुलिन है वो आपको सॉरी फील करेंगे, यानी आपके लिए सॉरी आई मीन माफ़ी मांगेंगे, सॉरी बोलेंगे और फिर से आपके साथ एक इक्वलिटी में आने की कोशिश करेंगे। लेकिन अभी भी मैं यही कहूँगी फेमिनिन के लिए कि फेमिनिन थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकल भी प्रैक्टिकल वे में बात करना है या प्रैक्टिकली रहना है, क्योंकि थोड़ा सा अगर आप इमोशनली थोड़ा सा डाउन होने लगोगे या फेमिनिन की एनर्जी में ज़्यादा रहोगी तो वो जो एनर्जी है मैस्कुलिन की वो प्रैक्टिकल एनर्जी बहुत हाई रहेगी, तो थोड़ा सा फिर आपके बीच में आर्ग्यूमेंट हो सकता है। तो इससे करना क्या है कि थोड़ा सा अपने आप को प्रैक्टिकल वे में रखना है। हालांकि उनको कोई रॉन्ग रिप्लाई नहीं करना है, लेकिन प्रैक्टिकल रहना है। उनकी चीज़ों पे ज़्यादा ये नहीं करना कि हाँ मतलब ज़्यादा उसमें नहीं जाना और ज़्यादा लो में नहीं जाना, ज़्यादा उस चीज़ को हायर नहीं करना, ठीक है। तो आपको दोनों के बीच में बैलेंस बना के रखना है। थोड़ा सा जितना हो सके, थोड़ा क्या मैं बहुत ही कहूँगी कि जितना हो सके अपने आप को प्रैक्टिकल वे में फोकस करें। जितना आप प्रैक्टिकल रहोगे उतना ही मैस्कुलिन का जो इनर फेमिनिन है वो डेवलप होगा, यानी वो जो, जो उनका इनर फेमिनिन बहुत टाइम से मतलब दबा हुआ है, जो फोकस नहीं है या वो चीज़ें अपनी एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, तो वो एक्सप्रेस करने का टाइम अभी है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा फोकस में रहेंगी, थोड़ा सा मैस्कुलिन पार्ट को अपना बैलेंस करके रखोगे, थोड़ा प्रैक्टिकल वे में चलोगे, तो मैस्कुलिन का जो है फेमिनिन साइड वो थोड़ा सा डेवलप होगा, वो थोड़ा सा बाहर आएगा और उनके थॉट, उनकी एनर्जी, उनका उनकी फीलिंग्स, उनके जो आपके प्रति जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे और उनको एक्सप्रेस करेंगे। तो इस तरह से अपने आप को बैलेंस में रखना है। और एक मैं बात कहना चाहती हूँ, जो यहाँ पे मेरे साथ ऑलरेडी फैमिली में है, यानी कि Soul Family से साथ जुड़े हैं, तो वो तो सभी जानते हैं, लेकिन जो नए मेरे साथ जुड़ते हैं और वो जो मुझसे क्वेश्चन करते हैं, यानी कमेंट्स करते हैं जिसके बारे में वो पूछ रहे होते हैं, तो उनसे मुझे यही कहना है कि जो आप क्वेश्चन मेरे से कर रहे होते हैं वो मैं अपनी पिछली वीडियोज़ में सब कुछ क्लियर कर चुकी होती हूँ। तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप जाके मेरी पिछली वीडियोज़ को देख सकते हो, क्योंकि वहाँ पे आप अच्छे से समझ पाओगे। क्योंकि कमेंट में मैं आपको कितना बताऊंगी ये आप भी जानते हैं कि मैं थोड़ा बहुत ही टाइप कर पाऊंगी, लेकिन अगर आपको अच्छे से समझना है, जो मैं आपको समझाना चाहती हूँ, जो आपका क्वेश्चंस है, जो आपके डाउट हैं, वो मैं पिछली वीडियोज़ में बहुत अच्छे से क्लियर कर चुकी होती हूँ। तो आप चाहो तो उनको अच्छे से देखें, उनको पिछ-, पिछली की वीडियोज़ को रिवाइज, रिमाइंड करें और उनको समझने की कोशिश करें जो एनर्जी आपने पिछले या पिछले दिन से चल रही है या अभी भी उस एनर्जी में है, तो आपको वो पता चल जाएगा, आइडिया हो जाएगा कि आपके अंदर क्या चीज़ें हैं जो आपको सॉर्ट आउट करनी है। तो या इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, खुश रहें और खुशियाँ फैलाते रहें। अगर आपके साथ रेजोनेट हुआ है तो प्लीज़ मुझे लाइक करें एंड मुझे सब्सक्राइब करें। सबसे बड़ी बात यह है कि सबका यूनियन होने वाला है, बस थोड़ा सा आपको धैर्य बना के रखना है और डिस्ट्रक्शन में नहीं जाना है, ओवर रिएक्ट ज़्यादा नहीं करना है, ओवर थिंकिंग भी नहीं करनी है, बस बैलेंस करना है, फेथ रखना है, फेथफुल रहना है यूनिवर्स पे और ख़ुद की सोल पे। जितना हो सके दिन में एक बार, दस बार, दो बार, कितने भी बार जितना आपको याद आए, तो हमेशा एक बात याद बार बार रिपीट करें कि प्लीज़ यूनिवर्स मुझे मेरी हायर सेल्फ के साथ कनेक्टेड रखें, मुझे लो के साथ में नहीं जाना है, प्लीज़ मुझे मेरी हायर सेल्फ के साथ कनेक्टेड रखें। और दूसरा, आपको ग्राउंडिंग करते रहना।